Distance से B.Ed कैसे करें और कहां से करें, इससे ज्यादा आपके लिए इंपॉर्टेंट मुद्दा यह है कि आप में से 99% लोग Distance से B.Ed करने के लिए एलिजिबल ही नहीं है। Distance से B.Ed करने के लिए जरूरी है कि आपने already face to face mode में कोई Teacher Education के फील्ड का डिग्री पहले से ही ले रखा हो। Teacher Education के फील्ड का डिग्री मतलब जैसे B.Ed हायर डिग्री हो गया ना, तो उसमें आपने डिप्लोमा कर रखा हो। जैसे कोई ऐसा है कि डीएलएड कर रखा हो, डीएड कर रखा हो, बीएलएड कर रखा हो, जेबीटी कर रखा हो, उत्तर प्रदेश के हो तो बीटीसी कर रखे हो, ईटीई कर रखे हो, इस तरह के फील्ड का कोई भी आपने डिग्री ले रखा है तभी आप Distance से B.Ed कर सकते हो। इसीलिए 99% कैंडिडेट्स नॉट एलिजिबल होते हैं। अगर आपके पास नॉर्मल बीए, एमए या फिर कोई भी, अ, ग्रेजुएशन, पोस्ट ग्रेजुएशन या पीएचडी की डिग्री है तो आप नॉट एलिजिबल हो। तो 99% लोग नॉट एलिजिबल हैं और जो 1% लोग एलिजिबल हैं इनको बहुत क्लियरली पता है कि वो कौन लोग हैं जो एलिजिबल हैं। तो अगर आपको नहीं पता है कि आप Distance से B.Ed करने के लिए एलिजिबल हो कि नहीं हो, तो 99% केस यही है कि आप नॉट एलिजिबल हो, क्योंकि फेस टू फेस मोड में ध्यान दीजिएगा, फेस टू फेस मोड का मतलब हो गया कि रेगुलर मोड में जाके आपने क्लासेस लिया हो, ट्रेनिंग वगैरह आपका रेगुलर मोड में हो रखा है और आपके पास B.Ed की डिग्री नहीं है, Teacher Education के फील्ड की आपने कोई और डिग्री ले रखी है, तो आप Distance से B.Ed कर सकते हो। और देखो यहां सभी एडवर्टाइजमेंट ना फेस टू फेस मोड लिखा होगा, इसका सिंपल सा मतलब है कि आपने रेगुलर मोड में जाके उस डिग्री को ले रखा हो। यही रीजन है कि 99% लोग नॉट एलिजिबल होते हैं, क्योंकि बीए, एमए, पीएचडी वाले जो तमाम रेगुलर डिग्रीज होती है उस बेसिस पर आप Distance से B.Ed का फॉर्म नहीं फिल कर सकते हो। दूसरा क्राइटेरिया फॉर्म फिल करने का यह होता है कि या तो आपने साल भर का, 2 साल का किसी स्कूल में रेगुलर बेसिस पर जाके पढ़ा रखा हो, और हाँ वो मान्यता प्राप्त सर्टिफाइड बोर्ड से हो, वो स्कूल जो है मान्यता प्राप्त स्कूल हो, और स्कूल लिखित में दे कि हाँ भैया एक्स वाई जेड बंदा 2 साल तक का टीचर हमारे यहाँ रहा है, रेगुलर मोड में रेगुलरली आके पढ़ाता है और उसके पास टीचिंग एक्सपीरियंस है, तभी आप Distance से B.Ed कर सकते हो। और Distance से B.Ed में अगर मान लो तुम एलिजिबल भी हो, तो जैसे कि IGNOU में एडमिशन होता है ना कि फॉर्म फिल कर दो, Distance की डिग्री है हो जाएगा, एसओएल का है केवल फॉर्म फिल कर दो, Distance से डिग्री है हो जाएगा, ऐसे ही Jamia का है फॉर्म फिल कर दो हो जाएगा। लेकिन B.Ed में ऐसा नहीं होता है। अगर Distance से B.Ed में एलिजिबल हो उसके बाद भी उसमें Entrance Exams होगा। तो उसी तरह यहां देखो Eligibility क्राइटेरिया में क्या लिख रखा है, ये मैं आपको IGNOU के प्रोस्पेक्टस से दिखा दे रहा हूं कि नॉर्मल ग्रेजुएशन में ये लोग कह रहे हैं कि 50% मार्क्स चाहिए आपके Eligibility के लिए, वही जो हर जगह क्राइटेरिया होता है कि 50% ग्रेजुएशन में मार्क्स चाहिए, लेकिन यहां पर साथ में एंड लिखा है ना, और तो लिखा नहीं है। एंड का मतलब हुआ कि इसके साथ ये भी होना चाहिए, ये नहीं कि इसमें से या तो ये हो या तो ये हो, और नहीं है, एंड है। तो क्या कह रहा है कि कैंडिडेट को जरूरी है कि या तो वो ट्रेंड इन सर्विस टीचर हो एलिमेंट्री एजुकेशन में, जैसा कि मैंने बोला कि as a registered teacher recognised school से आपको 2 साल का एक्सपीरियंस है, गवर्नमेंट टीचिंग हो, प्राइवेट टीचिंग हो तो आप चलेगा, आप एलिजिबल हो, ठीक है। दो साल का रिटर्न में आपका स्कूल दे तभी, क्योंकि ये बहुत ही एम्बिगुअस बात है कि अच्छा दो साल का टीचर का एक्सपीरियंस हो, बहुत एम्बिगुअस है स्टेटमेंट है, इसमें तीन पांच होने का बहुत डर रहता है, ठीक है। तो इसीलिए रजिस्टर्ड स्कूल आपको लिख कर दे कि दो साल तक भाई आप हमारे यहाँ टीचर रहे हो, तभी आप Distance से B.Ed कर सकते हो। दूसरा क्या लिखा हुआ है कि कैंडिडेट ने कोई एनसीटीई रिकॉग्नाइज्ड टीचर एजुकेशन का प्रोग्राम कर रखा है फेस टू फेस मोड में। एनसीटीई रिकॉग्नाइज्ड क्या है? National Council for Teacher Education. India में सभी टीचर एजुकेशन के फील्ड की डिग्रीज एनसीटीई अप्रूव्ड ही होती हैं। तो वो कह क्या रहा है कि B.Ed करने के लिए ऑलरेडी आपने कोई टीचर एजुकेशन के फील्ड का डिग्री ले रखा हो फेस टू फेस मोड में, क्योंकि देखिए एनआईओएस से भी बहुत सारे लोग डीएलएड करते हैं Distance मोड में, तो उस वाले डीएलएड के बेसिस पर ना ये वाला B.Ed का फॉर्म आप नहीं फिल कर सकते हो क्योंकि वो Distance में किया है। उसको जरूरी है face to face regular mode में कर रखा हो। और ये क्राइटेरिया सिर्फ इग्नू का नहीं है, ऐसा नहीं है कि तुम जाके यूट्यूब पर सर्च करने लगो सर हम तो उत्तर प्रदेश के हैं, यूपी आरटीओई से भर दिए राष्ट्रीय टंडन ओपन यूनिवर्सिटी से, तो क्या हम वहां से एलिजिबल हैं? कोई भी ओपन यूनिवर्सिटी अगर आपको Distance में B.Ed देगा तो उसका फेस टू फेस मोड वाला क्राइटेरिया होगा, या तो टीचर के तौर पर आपको एक्सपीरियंस का क्राइटेरिया होना चाहिए। उससे भी ज्यादा ऊंचे दर्जे की बात यह है कि इंडिया में किसी भी प्रोफेशनल डिग्री को 99% केसेस में किसी भी प्रोफेशनल डिग्री को आप Distance मोड में नहीं कर सकते हो। एक दो परसेंट एक्सेप्शन है क्योंकि प्रोफेशनल डिग्रीज Distance मोड में नहीं होते हैं और B.Ed एक प्रोफेशनल डिग्री होता है जिसके बेसिस पर इमीडिएटली जॉब मिलता है, क्योंकि इसमें बाकायदा टीचर की ट्रेनिंग दी जाती है, इंटर्नशिप कराई जाती है, तो ये प्रोफेशनल डिग्री है, इसलिए Distance इसमें नहीं होता है कि हम कहीं जॉब कर रहे हैं, कहीं हम पढ़ रहे हैं, हम Distance से कर लेंगे, तो इसीलिए Eligibility क्राइटेरिया भी उसी हिसाब से सेट किया गया है। देखो वो इग्नू का था, ये आपके स्क्रीन पर जामिया का दिख रहा है, मैंने जामिया के प्रोस्पेक्टस से ले रखा है, जामिया भी Distance से B.Ed कराता है। अगेन देखो ये भी क्या कह रहा है, वही 50% ग्रेजुएशन में होना चाहिए, जो कि नॉर्मल किसी भी B.Ed में वही Eligibility क्राइटेरिया होता है, लेकिन साथ में क्या होना चाहिए, trained in service teacher in elementary education. कहने का मतलब है कि दो साल का बेसिकली आपके पास जो है एज ए टीचर एक्सपीरियंस होना चाहिए। दूसरा क्या कह रहा है कि आपने डीएलएड कर रखा हो, बीएलएड कर रखा हो, बीटीसी कर रखा हो, जेबीटी कर रखा हो, ईटीई कर रखा हो, एटसेट्रा, क्योंकि तमाम राज्यों में ये टीचर एजुकेशन के फील्ड की डिग्री अलग-अलग नाम से जानी जाती है। तो कह रहा है कि एटसेट्रा जो भी ऐसा हो जो फेस टू फेस मोड में आपने डिग्री ले रखा हो, जो कि एनसीटीई रिकॉग्नाइज्ड हो, National Council for Teacher Education द्वारा रिकॉग्नाइज्ड हो, तब जाके आप Distance से B.Ed करने के लिए एलिजिबल हो। मैं आपको जामिया के ऑफिशियल वेबसाइट पर भी दिखा देता हूं कि ये सारा कुछ जेएमआई के ऑफिशियल साइट से लिया गया है और इसका क्लियर कट अंडरस्टैंडिंग बन जाए आपका वंस एंड फॉर ऑल कि यूट्यूब पर आप बेवकूफ मत बनो कि लोगों ने खूब बड़ा बड़ा सा थंबनेल बना दिया, जामिया से Distance से कैसे B.Ed करें, इग्नू से Distance से कैसे B.Ed करें, फर्जी वीडियोस देख के टाइम किल कर रहे हो। मुद्दे की बात देखो, ये ऑफिशियल जामिया का प्रोस्पेक्टस है 2022-23 का Distance मोड से, ठीक है। ये देखिए जामिया का ऑफिशियल प्रोस्पेक्टस है, लास्ट ईयर जब एग्जाम वगैरह हुआ था। इसमें देखना Eligibility क्राइटेरिया देखो, ये देखो, ये आपको Eligibility क्राइटेरिया देखने के लिए मिलेगा।
यहाँ पर जस्ट अ सेकेंड, ये देखिए candidate with 50% marks in bachelor degree and और इन मास्टर्स डिग्री, वही जो नॉर्मल ग्रेजुएशन या पीजी का क्राइटेरिया रहता है 50%। Again trained in service teacher in elementary education, candidate who has completed NCTE recognized 2 year education program like DLED, BLED, BTC, JBT, ETE, face to face mode में जो मैं कह रहा था, ये ऑफिशियल प्रोस्पेक्टस है पूरा, आप देख लीजिए, कभी आपको इस पे कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। कहां से डाउनलोड किया गया है, ये जामिया का जो Distance Education का प्रोग्राम है, यहां से वो मैं प्रोस्पेक्टस आपको शो कर रहा हूं। B.Ed. Distance मोड का जो 2 ईयर का ओवरऑल जो कोर्स का इनका मॉड्यूल है, ये बेसिकली पूरा नोटिफिकेशन है 2022-2023 का मैं आपको दिखा रहा हूं। उसी तरह 2023-2024 का भी आप देख सकते हो। ये देखिए 2023-2024 का जामिया का प्रोस्पेक्टस है, उसके बाद वाला प्रोस्पेक्टस मैं आपको दिखा रहा हूं। अगेन देखिए कैंडिडेट विद 50% मार्क्स, फिर क्या लिखा हुआ है, trained in service teacher elementary education, या फिर आपके पास कोई फेस टू फेस मोड में Teacher Education की फील्ड की डिग्री हो, जो कि 99% लोगों के पास नहीं होता है, या फिर अगर होता है तो फिर वो ऑलरेडी मतलब कहीं से B.Ed कर रहे होते हैं, रेगुलर मोड में ही कर रहे होते हैं। 90% लोग जो बीए एमए या जॉब वॉब कर रहे होते हैं वो ज्यादा कोशिश करते हैं Distance से करने का, तो वो 99% केसेस में आप नॉट एलिजिबल ही रहते हो। उसी तरह IGNOU का ही मैं दिखा दे रहा हूँ, ये भी देखो 2 ईयर का प्रोग्राम IGNOU का जैसे B.Ed का होता है, एकदम बाकायदा इनके ऑफिशियल वेबसाइट पर मैं आपको दिखा रहा हूं। यहां देखिए ट्रेंड इन सर्विस, अ, टीचर, ये एलिमेंट्री एजुकेशन वाली जो बात लिखी हुई है ये होना चाहिए, या तो फेस टू फेस मोड में होना चाहिए। ये IGNOU का देखिए बाकायदा फी वगैरह है। और हाँ, है क्या कि B.Ed जैसे कोर्स में प्रोफेशनल डिग्री में एनरोल करने के लिए आपको Entrance Exams देना होता है, जैसा कि मैं शुरुआत में बताया। बल्कि नॉर्मल किसी Distance की डिग्री में एनरोल करोगे ना तो हमेशा आपको Entrance Exams नहीं देना होता है, लेकिन B.Ed वाले में देना पड़ेगा एलिजिबल होने के बाद भी। अगेन देखिए इनका ऑफिशियल वो है प्रोस्पेक्टस रिलीज होता है B.Ed का, IGNOU का, इसमें भी क्लियर कट वही बात मेंशन्ड है कि एनसीटीई रिकॉग्नाइज्ड होना चाहिए, फेस टू फेस मोड में होना चाहिए। और इस तरीके के दो टके के डाउट्स को क्लियर करने के लिए Teacher Education Resource वाला Telegram ग्रुप ज्वाइन कर लो। अगर टीचर बनने के लिए सोच रहे हो, टीचिंग जॉब में हो, टीचिंग के फील्ड में कुछ भी कर रहे हो, Teacher Education Resource one stop destination है। इस तरह के फालतू छोटे छोटे डाउट्स को क्लियर करने के लिए मेरे हर वीक बहुत सारे वेबिनार मीट, सेमिनार मीट भी दिल्ली में होते हैं। इन सबको ज्वाइन करके फेस टू फेस मोड में भी आप डिस्कस करके सारे अपने इस तरह के डाउट्स आप क्लियर कर सकते हो। और
दिल से, दिल से, सीटेट मतलब, सीटेट मतलब।
और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सभी सोशल मीडिया हैंडल्स के लिंक दे रखे होंगे। मोस्ट इंपॉर्टेंटली Instagram का इस लिंक दे रखा होगा, दिल्ली अंडरस्कोर बाइट्स आप सर्च करो, सभी डाउट्स और क्वेरीज के लिए इस पे आप सेंड भी कर सकते हो। और हाँ, सभी रेगुलर अपडेट्स भी आपको देखने के लिए मिलेंगे, क्विजेस वगैरह आपको देखने के लिए मिलेंगे। Subscribe Delhi Bytes, stay tuned, stay updated, do comment your views. God bless you all and do have a nice day.